Hi guys, welcome to the fresh episode of element of surprise. तो आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं hyperloop के बारे में, जो कि गाइस हमारे ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस को कंप्लीटली चेंज करने वाला है फ्यूचर में। So let's begin. Guys, hyperloop एक ऐसा futuristic mode of passenger and cargo transportation है जो कि गाइस हमारे ट्रैवल एंड ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री का जो करंट सिनेरियो है ये इसको कंप्लीटली चेंज कर देगा हमारे आने वाले फ्यूचर में। जिसका गाइस जो डिजाइन है वो बेस्ड है वैक ट्रेन या फिर वैक्यूम ट्यूब ट्रेन पे, जिसको गाइस रिलीज किया था by the joint team of Tesla and SpaceX. Although यहाँ पे गाइस ये जो वैक ट्रेन का जो डिजाइन या फिर जो कंसेप्ट है ये 1904 में ही आ गया था, जिसको डिजाइन किया था रॉबर्ट गॉडार्ड ने। अब यहाँ पे गाइस एलॉन मस्क ने hyperloop को पहली बार पब्लिकली अनाउंस या फिर मेंशन किया था इन 2012, जिसमें वो एक फिफ्थ मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को चाहते थे जो कि काफ़ी चीप हो, फास्ट हो और यहाँ पे एनर्जी एफिशिएंट हो और ना ही नेचर को किसी तरह का हार्म पहुंचाता हो। तो यहाँ पे एलॉन मस्क एक ऐसा मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को बनाना चाहते थे। अब यहाँ पे गाइस एलॉन मस्क ने जब hyperloop को पब्लिकली अनाउंस किया था तो उन्होंने इसी के साथ ही एक प्रेस रिलीज में हमें hyperloop का बेसिक डिजाइन कंसेप्ट या फिर हम कह सकते हैं कि एक इनिशियल ब्लूप्रिंट भी दिया था, जिसमें वो ये चाहते थे कि यहाँ पे हाइपरलूप्स में रिड्यूस प्रेशराइज tubes को यूज़ किया जा सके, जिसमें गाइस इन tubes के अंदर हम इन प्रेशराइज चैम्बर्स या फिर कैप्सूल्स को यूज़ करेंगे टू कैरी द पैसेंजर्स, जिसमें गाइस ये जो कैप्सूल्स हैं ये राइड होंगी ऑन एयर बियरिंग्स और इनको ड्राइव किया जाएगा by linear induction motor and axial compressors. अब यहाँ पे गाइस ये जो प्रेशराइज चैम्बर्स या फिर जो कैप्सूल्स हैं ये जब रन करेंगे इनसाइड रिड्यूस प्रेशराइज tubes तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हाई स्पीड्स को अचीव किया जा सकता है। यहाँ पे एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे 700 टू 750 माइल्स पर आवर तक की स्पीड को अचीव किया जा सकता है, जो कि गाइस एरोप्लेन से भी ज़्यादा फास्ट है। और इसकी हाई स्पीड के पीछे भी गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग science है, so please watch this video till the end. अब यहाँ से गाइस वीडियो का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट स्टार्ट होता है, जो कि है गाइस कंसेप्ट ऑफ hyperloop. कैसे एलॉन मस्क को आइडिया आया यहाँ पे हाई स्पीड पे इन पॉड्स को रन कराने का इनसाइड रिड्यूस प्रेशराइज tubes या फिर पार्शियल वैक्यूम tubes के अंदर, जो कि गाइस काफी हाई स्पीड को अचीव करने में हेल्प कर रहा है। अब यहाँ पे गाइस हमने फिजिक्स में शुरू से ही पढ़ा है two major enemies of movement के बारे में, जो कि ऑब्जर्व किया जाता है कॉमन व्हीकल्स में, जो कि है guys air resistance and friction, जो कि गाइस हमारे मूवमेंट को स्लो डाउन करता है। तो यहाँ पे गाइस hyperloop की इस एडवांस टेक्नोलॉजी में हम इन्हीं दोनों problems air resistance and friction को कंप्लीटली एलिमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं, because यहाँ पे गाइस कॉमन व्हीकल्स में इन्हीं दोनों प्रॉब्लम्स की वजह से यहाँ पे जो स्पीड है वो स्लो डाउन होती है और हमें ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है to work against air resistance and friction and to gain speed and momentum, जिसकी वजह से गाइस यहाँ पे काफी एनर्जी वेस्ट हो जाती है कॉमन व्हीकल्स को रन करने में। अब यहाँ पे गाइस hyperloop के इसी डेवलपमेंट के प्रोसेस में हमारे पास hyperloop अल्फा का कंसेप्ट निकल के आता है, जिसको गाइस पब्लिश किया गया था अगस्त 2013 में, जिसमें गाइस यहाँ पे Los Angeles to San Francisco तक का जो रूट है उसके बीच में यहाँ पे hyperloop को रन कराने की जो प्लानिंग है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कशन हुआ है और इससे हमें बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में पता चलता है। तो सबसे पहले तो गाइस जो डिस्टेंस है between Los Angeles and San Francisco वो है करीब करीब 380 माइल्स या फिर 611 किलोमीटर। तो यहाँ पे गाइस जो hyperloop का जो जेनेसिस पेपर जो पब्लिश हुआ था उससे हमें ये पता चलता है कि यहाँ पे उनकी प्लानिंग है कि जो पॉड्स रन करेंगे inside the partial vacuum seal tubes, उसमें हम एक पॉड के अंदर 23 पैसेंजर्स को कैरी करेंगे और उन पॉड्स को रन कराया जा सकता है 760 माइल्स पर आवर या फिर 1200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, जो कि गाइस प्लेन से भी ज्यादा फास्ट है। जिसका गाइस जो टोटल ट्रैवलिंग टाइम होगा वो होगा ओनली 35 मिनट, जो कि गाइस सबसे फास्ट है अदर मोड्स ऑफ transport से। बिकॉज गाइस यहाँ पे बस का जो टाइमिंग है वो है 8 आवर्स, ट्रेन की टाइमिंग है 4 आवर्स और यहाँ पे गाइस जो एयर ट्रैवल का जो टाइम है वो है 3 आवर्स, जो कि वो भी यहाँ पे ब्रेक फ्लाइट होके जाती है, इसलिए यहाँ पे 3 आवर्स तक का टाइम लगता है। और दूसरी तरफ hyperloop ले रहा है ओनली 35 मिनट। तो आप यहाँ पे देख ही सकते हैं कि hyperloop कितना ज्यादा फास्ट है। और इसी के साथ ही गाइस hyperloop के इस जेनेसिस पेपर से हमें यह भी पता चलता है कि जो hyperloop का जो पैसेंजर ओनली वर्जन होगा उसको बनाने में हमें करीब करीब 6 बिलियन डॉलर्स तक का खर्चा आ सकता है। और इसी के साथ ही अगर हमें इसका जो पॉड का जो डायमीटर है अगर उसके लार्ज बनाना है to any type of cargo, तो उसको बनाने में हमें करीब करीब 7.5 बिलियन डॉलर्स तक का भी खर्चा आ सकता है। और ये गाइस केवल प्रिलिमिनरी कॉस्ट के ही एस्टिमेट्स हैं। अब गाइस hyperloop का जो अर्ली कंसेप्ट था उसकी जो इंस्पिरेशन है वो एलॉन मस्क को मिली थी Isambard Kingdom Brunel atmospheric railway को देख के, जो कि गाइस बेसिकली एक ट्रेन थी जो कि रन करती थी between Exeter and Plymouth in UK in 1847, जो कि गाइस काफी सक्सेसफुल रेलवेज भी थी। लेकिन यहाँ पे इसको एक साल बाद बंद करना पड़ा बिकॉज गाइस इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल था उसमें एयर लीकेज होने लगा थ्रू दी मेटल पाइप्स, जो कि ट्रेन को रन करने में काफी परेशानियां कॉज कर रहा था, इसलिए इसको कंप्लीटली बंद करना पड़ा। अब गाइस जो hyperloop का अर्ली कंसेप्ट था उसको कभी प्रॉपरली एग्जीक्यूट ही नहीं करा जा सका और इसमें गाइस एलॉन मस्क फेल हो गए थे इस कंसेप्ट को फॉलो करने के चक्कर में। तो इसी के साथ ही गाइस एक और इंटरेस्टिंग बात है वो गाइस ये है कि ये जो hyperloop का इतना बड़ा जो मेगा प्रोजेक्ट है ये गाइस कंप्लीटली ओपन सोर्स है, जिसका गाइस बेसिकली ये मतलब होता है कि यहाँ पे आउटसाइड द इंडस्ट्री जो जनरल पब्लिक है, जहाँ पे जो साइंस के जो स्टूडेंट्स हैं प्लस जो रिसर्च करते हैं, वो यहाँ पे hyperloop को अपनी टेक्नोलॉजीज, सजेशंस प्लस उनके जो आइडियाज हैं वो Share कर सकते हैं उनके साथ। प्लस इसी के साथ ही गाइस बहुत सारे नए स्टार्टअप्स भी स्टार्ट हो गए हैं जिसमें गाइस इसी hyperloop को बनाने की जो रेस है वो बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है। तो यहाँ पे गाइस इन्हीं स्टार्टअप में से जो मेन नंबर 1 कंपनी निकल के आती है in the race of building the hyperloop, वो गाइस है द virgin hyperloop one, जिसमें गाइस virgin hyperloop one ने बहुत ज्यादा प्रोग्रेस किया है hyperloop को बिल्ड करने में। अब गाइस ये जो कंपनी है virgin hyperloop one, ये फाउंड हुई थी इन 2014, लेकिन यहाँ पे due to the major investment of sir Richard Branson इसको यहाँ पे रीब्रांड कर दिया गया था virgin hyperloop one के नाम से। तो यहाँ पे गाइस Hyperloop को बिल्ड करने की रेस में ये सबसे ज्यादा आगे इसलिए भी है because guys इस पूरी कंपनी का जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्लस जो इंजीनियर्स इन्वॉल्व है इसको बिल्ड करने में, वो काफी शार्प माइंडेड है। तो यहाँ पे गाइस जो एलॉन मस्क का जो अर्ली कंसेप्ट था hyperloop को बिल्ड करने का, उनसे ये कंप्लीटली हट के इनका स्लाइटली डिफरेंट अप्रोच है hyperloop को बिल्ड करने के लिए। हालांकि यहाँ पे जो ओवरऑल डिजाइन है वो कंप्लीटली सेम ही है अर्ली कंसेप्ट की ही तरह। तो यहाँ पे guys Elon Musk linear induction motors और एक्सियल कंप्रेसर्स को यूज करना चाहते थे उन hyperloop के पॉड्स को रन करने के लिए inside the partial vacuum seal tube. और दूसरी तरफ गाइस ये जो कंपनी है virgin hyperloop one, ये magnetic levitation की टेक्नोलॉजी को यूज करना चाहती है to run these pods inside the partial vacuum seal tube, जिसको गाइस हम ऑलरेडी यूज करते हैं in case of monorails and bullet trains, जिसमें गाइस ये जो ट्रेन्स हैं, ये जो रेल्स होती हैं उनके हल्का सा जमीन से उठ के चलती हैं, जिसकी वजह से गाइस जो बुलेट ट्रेन्स की जो स्पीड होती है वो बहुत ही ज्यादा हाई होती है because of the reduced friction. तो यहाँ पे गाइस ये जो magnetic levitation की टेक्नोलॉजी है ये यूज करती है टू सेट्स ऑफ मैग्नेट्स को, जिसमें गाइस एक मैग्नेट तो ट्रेन को रिपेल करता है फ्रॉम द ट्रैक और उसको अपवर्ड डायरेक्शन में लिफ्ट करता है। तो यहाँ पे गाइस बेसिकली ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल मैग्नेट्स होते हैं। और गाइस जो दूसरा वाला मैग्नेट होता है वो ट्रेन को फ्लोट कराता है अलोंग द ट्रैक, जिसकी वजह से गाइस बहुत ही ज्यादा हाई स्पीड अचीव की जा सकती है कंट्रोलेबल मैनर में, because यहाँ पे ट्रैक पे एयर के ऊपर मूव करने से यहाँ पे जो फ्रिक्शन है वो बहुत ज्यादा रिड्यूस हो जाती है। और इसी के साथ ही गाइस जो दूसरा प्रिंसिपल है टू रन these pods वो है एक पार्शियल वैक्यूम सील्ड एनवायरनमेंट को क्रिएट करना inside the vacuum seal tube, ताकि यहाँ पे गाइस एयर रेजिस्टेंस को कंप्लीटली एलिमिनेट किया जा सके। तो यहाँ पे गाइस इन दोनों प्रिंसिपल्स को यूज करने की वजह से यहाँ पे जो मूवमेंट के टू बिगेस्ट एनिमीज हैं जो कि है एयर रेजिस्टेंस एंड फ्रिक्शन, उसको यहाँ पे काफी हद तक एलिमिनेट किया जा सकता है और यहाँ पे बहुत ही ज्यादा ग्रेट स्पीड्स अचीव की जा सकती हैं अप टू 760 माइल्स पर आवर या फिर 1200 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड से। और यहाँ पे गाइस सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमें इतनी स्पीड को जनरेट करने के लिए बहुत ही ज्यादा कम एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ रही है अगर हम कंपेयर करें अदर मोड्स ऑफ transport से। अब गाइस अगला क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे ये hyperloop की जो एडवांस टेक्नोलॉजी है ये कहाँ पर बिल्ड होगी, कहाँ पर हमें ये ट्रेन्स देखने को मिल सकती हैं। तो यहाँ पे गाइस ये जो कंपनी है virgin hyperloop one, इसने एक ग्लोबल प्रोग्राम को लॉन्च किया था जिसमें गाइस ये जो कंपनी है ये सर्च कर रही थी for the best locations and spaces जहां पे इस एडवांस ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी को बिल्ड किया जा सके। तो यहाँ पे गाइस मोर देन 2600 एंट्रीज को रजिस्टर किया गया था, जिसमें से यहाँ पे फिल्टर होने के बाद इस कंपनी ने ओनली 35 पोटेंशियल लोकेशंस को आइडेंटिफाई किया। और गाइस इन 35 लोकेशंस में से भी केवल यहाँ पे 10 ही लोकेशंस जो हैं वो क्वालिफाई कर पाई और ये सब हुआ विद इन 5 कंट्रीज, जिसमें से गाइस इन 10 लोकेशंस में से जो 2 लोकेशंस हैं वो इंडिया में भी हैं, जिसमें यहाँ पे hyperloop को बिल्ड किया जा रहा है, जिसमें गाइस virgin hyperloop one वर्क कर रहा है as a partner to build this transportation system और इसकी जो मेजर फंडिंग है वो तो आती है गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस और मेजर इन्वेस्टर्स की हेल्प से। तो यहाँ पे गाइस हमारा आने वाला फ्यूचर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और इसमें हम देखते हैं कि hyperloop में आने वाले समय में क्या लेटेस्ट अपडेट्स निकल के आते हैं। तो गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। Thanks for watching.
I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror. Don't.